हाय एवरीवन, कैसे हैं? आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं BSc 3rd year वालों के लिए। BSc 3rd year physics का फर्स्ट पेपर, सेकंड पेपर और थर्ड पेपर, तीनों पेपर को एक साथ देखेंगे हम लोग, क्योंकि हम MJPRU रोहिलखंड, वीर बहादुर और आपका सॉरी महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ यूनिवर्सिटी हो गई, लखनऊ यूनिवर्सिटी हो गई, जो भी यूनिवर्सिटी तीनों एक साथ करा रही है, उन यूनिवर्सिटी की बात कर रहा हूँ। आप इस वीडियो से 85% ला सकते हैं प्लस, इस वीडियो को देखकर बस वादा कर रहा हूँ आपसे, एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाने वाला। मैं आपसे देखो स्टार्टिंग करने से पहले एक बात जरूर बोलता हूँ कि आपको कॉपी छोड़ के नहीं आनी, मतलब एक भी क्वेश्चन छोड़ के नहीं आना, याद हो या ना हो। पहले वो क्वेश्चन करने हैं, लॉन्ग के क्वेश्चन पहले करने हैं, उसके बाद में जो याद है वो करना है, उसके बाद शॉर्ट के क्वेश्चन वो करना है जो याद है, जो याद नहीं है वो बाद में करना है, ठीक है। और लेकिन करना जरूर है, याद हो या ना हो, बना बना के लिख के आना, लेकिन कॉपी को पूरा भर के आना है, एक एक क्वेश्चन को करके आना, समझ रहे हो? कुछ भी आए करके आना है। मैं आपसे वादा कर रहा हूँ, इन क्वेश्चनों को आप पढ़ लेते हो ना, 85% प्लस एग्जाम में देख लेना, एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा। उससे पहले कुछ कहना चाहूंगा मैं आपसे, मंजिल नाराज हो जाएगी अगर अजनबी राहों से दिल लगा बैठे तो, समझ रहे हो ना? तो मंजिल तक हमें जाना है और अजनबी राहों से हमें क्या है, दूर रहना है, ठीक है। तो हमें बस अपनी मंजिल जो है ना उसको क्लियर करना है, तो वो चीज हमें पढ़नी चाहिए जो एग्जाम में आए। मेरा मतलब ये है, फालतू चीजें मत पढ़ो। आप जो तुमने पढ़ा मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, पूरी तुमने कोचिंग पढ़ी होगी, बहुत कुछ पढ़ा होगा, फर्क नहीं पड़ा मुझे, लेकिन अब मैं जो बोल रहा हूँ वो पढ़ लो, एग्जाम में तुम्हारा कल्याण हो जाएगा, कहते हैं ना कल्याण हो जाएगा, वो वाला सिस्टम है, ठीक है। तो स्टार्टिंग करते हैं वीडियोस को। तो यहाँ देखो सिंपली बोला गया है दोस्तों, ध्यान देना। पहला क्वेश्चन है माइकलसन मॉर्ले का प्रयोग, इसको आप याद करेंगे। फर्मी ऊर्जा क्या होती है, इसको आप याद करेंगे, उसके स्तर को फर्मी लेवल भी, लेवल भी कह सकते हैं, फर्मी एनर्जी, फर्मी लेवल, स्तर को क्या वे देखेंगे, ठीक है। और आदर्श गैस समीकरण ये आप देखेंगे, ठीक है। उसके बाद में आता है, उसके बाद में नीचे हम देखेंगे, और ये कभी-कभी आता है आइंस्टीन के प्लांक वितरण नियम के बारे में पढ़ लेंगे, इसको पढ़ के जाएंगे। उसके बाद में देखिए ये बहुत ज्यादा पूछा जाता है, फर्मी जो ड्राक वितरण होता है, फर्मी ड्राक वितरण और फर्मी ड्राक विकिरण। देखो एक होता है विकिरण, एक होता है वितरण, इन दोनों को याद करके जाना मोस्ट मोस्ट इंपोर्टेंट होगा, ठीक है, याद रखना। ओके, लारेंज रूपांतरण क्या होता है, इसको आप पढ़ के जाएंगे। लारेंज रूपांतरण के बाद में देखिए इसका इंग्लिश और हिंदी दोनों दे रखा है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। ट्रांसफॉर्मेशन होता है, लारेंज ट्रांसफॉर्मेशन बोलते हैं इसे, लारेंज रूपांतरण को, तो ये नीचे दे रखा है, ठीक है, आप इन दोनों को ध्यान देंगे। आदर्श गैस समीकरण मैंने ऊपर बता रखी है, तो यहाँ पढ़ने की जरूरत नहीं है। ओके, लारेंज रूपांतरण का समीकरण का उपयोग कहाँ करते हैं, तो जब आप उपयोग नियम वगैरह वहीं यहीं पढ़ लोगे, जब लारेंज रूपांतरण पढ़ोगे तो यही आप उसकी समीकरण, उसका उपयोग, उसका नियम दोनों पढ़ पाएंगे, ठीक है। और देखिए वेग जोड़तत्व का नियम प्रमेय क्या होती है, इसको आप पढ़ लेना। उसके बाद में हम नीचे जाएंगे, देखो ध्यान से एक बार रिपीट देख लिया करो, वीडियो को रोक लिया करो, कोई दिक्कत नहीं है। ओके, उसके बाद में हम नीचे जाएंगे और देखो मैक, जो मैकवेल के वेग वितरण नियम का निगमन मोस्ट इंपोर्टेंट है, इसको आप पढ़ते जाएंगे। पृथ्वी का जड़त्व फ्रेम को पढ़ के जाएंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट है। प्रोबेबिलिटी क्या होती है जिसे प्रेरकता बोलते हैं, इसको आप पढ़ के जाएंगे।
ये बहुत ज्यादा पूछा जाता है, आर जिसे कहते हैं RMS speed and most probable problem speed value, जिसे कहते हैं गति और गति के मान के बारे में। या फिर आपसे पूछ लेगा जो स्पीड पूछ लेगा कि वे गति क्या होती है और गति का वितरण क्या होता है, ठीक है, वेलोसिटी के बारे में। तो ये आप दोनों पढ़ लेंगे, ठीक है। उसके बाद में नीचे हम जाएंगे और नीचे जाने के बाद में ध्यान से देखेंगे, मैं जो बोल रहा हूँ द्रवहीन कण के बारे में पूछ लेता है, ये शॉर्ट में आपसे पूछेगा, इसको पढ़ लेना। और उसके बाद में हम इसमें बस इतना ही पढ़ेंगे, बाकी मैं ये प्रोबेबिलिटी के बारे में बता रखा है मैंने ऊपर, प्रोबेबिलिटी के बारे में, ये प्रतियोगिता क्या होती है जिसे हम थर्मो थर्मोडायनेमिक संभाव्यता, ये प्रोबेबिलिटी कहते हैं, इसके सिद्धांत के बारे में वो ऊपर वही पढ़ लेंगे, तो मैंने ऊपर बता रखा है, वहीं आपको ये देखने को मिल जाएगा। और उसके बारे में आप यदि आ भी जाता है ना, इससे रिलेटेड कुछ भी क्वेश्चन आ जाता है तो आप वही पेल देते हो ना, उसमें मतलब डाल देते हो तो भी कोई दिक्कत नहीं है। सूक्ष्म अवस्था क्या होती है इसको पढ़ लेना, ठीक है। तो ये हमें बस क्वेश्चन यहाँ देखना है इस फर्स्ट Paper में, बाकी हम इसके सेकंड Paper की बात करने वाले हैं, ठीक है। तो सेकंड Paper में पहुंच जाओ फटाक से, सेकंड Paper को ओपन करो, सेकंड Paper को ओपन करिए, ठीक। और हो सके तो गैलीलियम संलक्षण नियम भी याद कर लीजिए फर्स्ट Paper में, फर्स्ट Paper में ये। सेकंड Paper को ओपन करेंगे, सेकंड Paper में हमें क्या क्या पढ़ना है, देखिए फर्मी ऊर्जा मैंने ऊपर बता रखी है तो यहाँ नहीं पढ़ना है क्योंकि हम ऊपर ही बता चुके हैं। देखिए ये आप ठोसों के बैंड सिद्धांत के बारे में देख लेना, बैंड सिद्धांत क्या होता है और बैंड ऊर्जा संरचना क्या होती है, इसको आप पढ़ के जाएंगे। जाल चालक, देखिए चालक, अचालक और अर्धचालक दोनों आप आराम से पढ़ के आएंगे। चयन श्रृंखला अभिक्रिया क्या होती है इसको भी आप पढ़ के जाइए, ये छोटी छोटी अभिक्रियाएं आप बिल्कुल आराम से पढ़ के जाएंगे। और मिलर सूचांक क्या होता है इसको आप पढ़ के जाएंगे, ये ये बिल्कुल आप थोड़ा सा पढ़ लेंगे ना तो काम हो जाएगा। डायमंड संरचना इज मोस्ट इंपोर्टेंट रहेगी, क्रिस्टलों के साथ समुदाय का उल्लेख और उनके गुणों के बारे में पढ़ के जाएंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट, ये क्वेश्चन एग्जाम में बनते हैं हमेशा, तो इनको आप पढ़ के जाएंगे, ठीक है। नाभिक की संरचना क्या होती है आप इसको पढ़ के जाएंगे, नाभिक की संरचना के बारे में, ठीक, नाभिक की संरचना के बारे में पढ़ के जाएंगे। और आयनिक बंध क्रिस्टल क्या होते हैं या क्रिस्टलों के प्रकार और जालक के बारे में पढ़ के जाएंगे, ये आप देखेंगे, ठीक। और उसके बाद नाभिक के मूल गुण क्या होते हैं, नाभिक के मूल गुण के बारे में आप देख लीजिए, नाभिक के मूल गुण के बारे में, ये नाभिक की संरचना, नाभिक के मूल गुण, द्रव्यमान क्षति, द्रव्यमान बंध ऊर्जा, ये शॉर्ट में आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। ब्लॉक पर में क्या होती है आप इसको पढ़िएगा। और नीचे जाएंगे हम, नाभिक के जो नाभिक है, नाभिक का द्रव बूंद मॉडल क्या होता है आप इसको पढ़े, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना सभी को, ठीक है। तो उसके बाद में असफलताएं क्या होती हैं ये आप देख के जाएंगे, ओके। उसके बाद में आता है प्राकृतिक रेडियोएक्टिवता क्या होती है, इसको आप प्राकृतिक रेडियोएक्टिवता के बारे में पढ़ेंगे। और उसके बाद में नीचे हम जाएंगे गागर मूल गणित के बारे में, ये आपसे पूछ लेता है, ये क्वेश्चन पढ़ के जाएंगे। ब्रैग के नियम के बारे में पढ़ के जाएंगे। और उसके बाद में नाभिक विखंडन, नाभिकीय बल क्या होता है, यहाँ पे इसको पढ़ के जाएंगे। वंडर वाल बॉन्ड, ये बात इसको पढ़ के जाएंगे आप, ठीक है। वंडर वाल बॉन्ड क्या होता है। तो उसके बाद में क्रोमपेनिंग मॉडल के बारे में छोड़ दीजिए, कोई इशू नहीं है। नाभिक की संरचना मैंने ऊपर बता रखी है। और परम शून्य ताप पर जो औसत मुक्त ऊर्जा होती है उसके बारे में पढ़ के जाएंगे, ठीक है। परम शून्य ताप पर जो औसत मुक्त इलेक्ट्रॉन ऊर्जा होती है उसके बारे में पढ़ के जाएंगे।
और परमाणु बम को देख के जाएंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट है, परमाणु बम को देखेंगे, ठीक है। हॉल प्रभाव क्या होता है आप इसको पढ़ेंगे, अल्फा क्षय क्या होता है आप इसको पढ़ेंगे, जालक कंपन छोड़, जालक कंपन को देख लेना, बस इतना पढ़ लेना है, बाकी यहाँ कुछ नहीं देखना है। यहीं से सारा क्वेश्चन आपका ऊपर क्लियर हो जाएगा, ऊपर यहीं से आपका क्लियर हो जाएगा। हो सके तो एक क्वेश्चन और देख लेना जिसे कहते हैं क्रिस्टल द्वारा एक्स किरणों का विवर्तन की जो लाभ विधि द्वारा आपको किस प्रकार से होती है, बस एक क्वेश्चन, बस यहाँ से अब एक्स्ट्रा नहीं बताऊंगा कुछ भी, बस बहुत हो गया यहाँ फर्स्ट सेकंड Paper में। थर्ड Paper में हमें क्या क्या पढ़ना है, देखो थर्ड Paper में क्या क्या पढ़ना पड़ेगा देख लो। थर्ड Paper में हमें क्या क्या पढ़ना है, टिक लगाओ फटाफट, अपने बुक खोलो, ओपन खोलो, जो भी करना है, ठीक है, करो। उसके बाद में देखो जैसे कहना जेनर डायोड क्या होता है, उसके अनुप्रयोग के बारे में, एलईडी क्या होती है, एलईडी को प्रकाश शोषण डायोड भी कहते हैं, ठीक है, उसका यूज कैसे होता है ये आप देखेंगे। उसके बाद में सबसे ज्यादा देखिए एक आता है अर्ध, देखो याद रखना अर्धचालक जो होते हैं ना, अर्धचालक दो प्रकार के होते हैं, एक होता है निज अर्धचालक, एक होता है निज अर्धचालक को हम अशुद्ध अर्धचालक कहते हैं, सॉरी निज को हम शुद्ध कहते हैं, एक होता है अशुद्ध अर्धचालक, अशुद्ध अर्धचालक को वह अर्धचालक कहते हैं, अशुद्ध अर्धचालक दो प्रकार के होते हैं, दोनों अर्धचालकों को अच्छी तरीके से याद कर लेना, मोस्ट इंपोर्टेंट। एक निज अर्धचालक सबसे ज्यादा पूछा जाता है जिसे कहते हैं शुद्ध अर्धचालक क्या होता है, ठीक है। और डायोड संधि क्या होती है, तो संधि डायोड के बारे में देखेंगे, जैसे एनपी संधि डायोड का निर्माण किस प्रकार से होता है और टनल डायोड क्या होता है, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, टनल डायोड के बारे में आप इसको पढ़ लीजिएगा, ठीक है। और ट्रा, ट्रांजिस्टर क्या होता है, उसके इसी प्रकार से पीएनपी ट्रांजिस्टर के बारे में पढ़ के जाएंगे। और एच पैरामीटर और बाई पैरामीटर में आपसे अंतर पूछ लेता है, या कभी कभी इनकी परिभाषाओं के बारे में पूछ लेता है, डिफरेंस बहुत इंपॉर्टेंट, इस क्वेश्चन को आप देख के जरूर जाएंगे, ठीक है। उसके बाद में आपसे पूछ लेता है कि आपको देखिए जिसे कहते हैं जेफ्ट टाइप एंड उसके विधि बनाने के लिए मॉस्फेट तो आप जानते ही हैं, जो मॉस्फेट लगे होते हैं तो उस मॉस्फेट के बारे में पूछ लेता है, ठीक है। सीरीज के अंदर मॉस्फेट लगे होते हैं तो मॉस्फेट क्या काम करते हैं वो आपसे पूछता है यहाँ, ठीक है। तो अब इस क्वेश्चन को एक बार देख के जाएंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट, ओके। नेक्स्ट एक क्वेश्चन ट्रांजिस्टर का, देखिए ट्रांजिस्टर का जो निवेशी प्रतिरोध कौन सा होता है, जिसे हम निर्गत निर्गत प्रतिरोध भी पूछ लेता है, निवेशी प्रतिरोध भी पूछ लेता है, एक बार पढ़ लेना, कोई ज्यादा हार्ड नहीं है। बाकी इस क्वेश्चन को जरूर पढ़ के जाएंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट है, जिसे हम कहते हैं सीआरसी, जिसे सिलिकॉन निर्भर दृष्टिकारी कहते हैं, इसको आप पढ़ेंगे, सिलिकॉन के बारे में बहुत ज्यादा पूछा जाता है, ठीक है, ये आप पढ़ के जाएंगे। और शॉटकी डायोड क्या होता है, इसको पढ़ के जाएंगे। अर्धचालक की संधि वो मैं ऊपर मैंने बताई थी भाई, ठीक है। और प्रवर्धक क्या होता है, ये बहुत ज्यादा है, amplifier is most important. Amplifier कई टाइप के होते हैं, एक होता है प्रवर्धक, देखो एक होता है प्रवर्धक की प्रकृति, भाई प्रवर्धक क्या होता है भाई, एम्पलीफायर क्या है यही, और प्रवर्धक क्या है। अब एम्पलीफायर की बात करें तो पावर, एक होता है पावर एम्पलीफायर जिसे हम शक्ति प्रतिवर्तक कहते हैं, प्रवर्धक कहते हैं, के बारे में आप देखेंगे, उसके वर्गीकरण विन्यास के बारे में पूछ लेता है। एक होता है वोल्टेज एम्पलीफायर, तो इन दोनों को देखेंगे, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ओके। बॉन्ड चौड़ाई क्या होती है, आप इसको पढ़ के जाएंगे, ठीक है, ओके। उसके बाद में होता है आईसी वोल्टेज नियंत्रण क्या होता है, आप इसको पढ़ के जाएंगे, ओके। उसके बाद में हम लास्ट में यही कहेंगे कि फीडबैक जो आता है ना, जिसे कहते हैं फीडबैक का सिद्धांत, पुनः पुनः जो निविष्टि होती है, फीडबैक कहते हैं, फीडबैक भेजना, तो वो वाला उसका सिद्धांत के बारे में देख के जाए। किसी प्रवर्तक में होने वाली विभिन्न डिस्ट्रीब्यूशन के संक्षिप्त में, मतलब प्रवृत्तियों के बारे में आप समझाइए। किसी प्रवर्तक मतलब एम्पलीफायर में कोई प्रवृत्ति हो रही है, मतलब एम्पलीफायर क्या है, उसमें होने वाली कौन कौन सी जो डिस्ट्रो रोटेशन होती है उनके बारे में आपको बताना होता है, मतलब प्रकृति और कैसे होती है वो आपको बताना होता है, ठीक है। इन क्वेश्चनों को अच्छे तरीके से पढ़ लेना, बाकी कुछ एक्स्ट्रा नहीं पूछेगा यार, यहाँ से बाहर कुछ नहीं जाने वाला, ठीक है। तो इतना आप ध्यान देना। और ट्रांजिस्टर के द्वारा प्रवर्धक मैंने अभी बताया था भाई, एम्पलीफायर के बारे में, एम्पलीफायर ट्रांसफर भाई मतलब आपसे बेटा जो ट्रांजिस्टर होता है उसके बारे में, तो एम्पलीफिकेशन क्या होता है, वही वही सब कुछ आपसे एक क्वेश्चन आप पढ़ लोगे ना, अच्छे तरह समझ लोगे, तो ये बार बार एक ही क्वेश्चन से रिलेटेड होते हैं, उन क्वेश्चन से अलग अलग करके क्वेश्चन बनाए होते हैं। बाकी आप बना बना के लिख दोगे, मुझे पता है आप बहुत होशियार बंदे हो, क्योंकि आपने मैन एग्जाम जब दिया है ना तो आपको सब पता है कि क्या आ सकता है इसमें, और सब जानते हैं, ठीक है, कि मुझे क्या पढ़ना चाहिए। और मैं आपको थोड़ा सा हेल्प दे देता हूं कि आप इनको पढ़ लो तो मैं 85% की गारंटी तो मैं दे सकता हूं, ठीक है, 85% यहाँ से बाहर नहीं जाएगा। तो आप इन क्वेश्चनों को रट के चले जाना, और बाकी कोई भी क्वेश्चन छूटता है आपसे, एक दो क्वेश्चन भूल जाते हो, याद नहीं आता तो बना बना के लेके आना, लेकिन छोड़ के नहीं आना है, ठीक है, इस बात को याद रखना है, ओके। तो आज की वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में आप जरूर बताएगा। आशा करता हूँ वीडियो पसंद, चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस करेंगे, और हाँ BSc paper hacker चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि BSc की वीडियो वहां आपको प्रोवाइड कर दें। Thank you, bye bye.